चंडीगढ़ दिल्ली राष्ट्रीय राजमार्ग पर बसताला टोल टैक्स प्लाजा के समीप इनोवा गाड़ी में विस्फोटक सामग्री सहित चार आतंकवादियों के पकड़े जाने से क्षेत्रवासी हैरान हैं। करनाल ही नहीं बल्कि आसपास के जिलों में भी इसे लेकर दिन भर चर्चा रही। हर कोई आतंकियों के इरादे को लेकर कयास लगाता हुआ नजर आया। साथ ही करनाल पुलिस की सक्रियता की भी सराहना की गई। अगर समय रहते करनाल पुलिस अलर्ट नहीं होती तो धरे गए आतंकी हरियाणा की सीमा पार कर दिल्ली में प्रवेश कर जाते। पुलिस ने जब बसताड़ा टोल प्लाजा के समीप आतंकियों की गाड़ी को घेरा तो आसपास के वाहन चालक भी हतप्रभ रह गए। एक पल किसी को भी पुलिस की इस कार्रवाई का एहसास नहीं हो पाया। आतंकियों को गिरफ्त में लेने के बाद पुलिस ने उनकी गाड़ी को भी कब्जे में ले लिया और मधुबन थाने लाया गया, जहां पूरे दिन वरिष्ठ अधिकारियों का आना जाना लगा रहा। कई घंटे बाद पुलिस अधीक्षक गंगाराम पूनिया थाने से बाहर आए और आतंकियों के पकड़े जाने की जानकारी दी। तब तक पुलिस आतंकियों के बारे में काफी कुछ पता कर चुकी थी। आतंकियों के धरे जाने की पुष्टि होने के बाद यह खबर चारों तरफ फैल गई। हर तरफ यही चर्चा रही कि आखिर आतंकियों के इरादे क्या थे। गनीमत रही कि करनाल पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए आतंकियों को दबोच लिया, अन्यथा दो घंटे में हरियाणा को पार कर वे दिल्ली की सीमा में प्रवेश कर जाते। आतंकी करनाल सीमा क्षेत्र में पकड़े गए, इसलिए राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियों के साथ साथ करनाल पुलिस की जांच का दायरा भी बढ़ गया। इन आतंकियों के तार कहां कहां तक जुड़े हैं और अब से पहले इनकी किन किन गतिविधियों में संलिप्तता रही, इसके बारे में भी पूरी जानकारियां जुटाई जा रही हैं। इसके साथ ही किस राज्य में कौन कौन लोग इनसे जुड़े हैं, यह तमाम बिंदु जांच के दायरे में आ चुके हैं। ऐसे में अब पुलिस को हर उस कड़ी तक पहुंचना होगा जो आतंक से जुड़ी हो सकती है। साथ ही पंजाब में पाकिस्तान से लगती सीमाओं की सुरक्षा को और भी पुख्ता किया जाना होगा।
और भूपेंद्र हैं। ये तीन जो हैं ये फिरोजपुर के रहने वाले हैं और एक लुधियाना का रहने वाला है। इनकी गाड़ी की बीडीडीएस टीम की उपस्थिति में तलाशी लेने पर एक देसी पिस्टल, इकतीस जिंदा कारतूस और तीन आईडीज बरामद हुई है। हमारी बीडीडीएस टीम अभी मौके पे है और अग्रिम कार्रवाई कर रही है। जो बीडीडीएस टीम मौके पर आई है उसके जो भी उसकी जांच के अनुसार प्रथम दृष्टया explosives की पुष्टि हुई है। बम निरोधक दस्ता मौके पे मौजूद है, एफएसएल की टीम भी मौके पे मौजूद है। हमने थाना मधुबन में एफआईआर इन आरोपियों के खिलाफ दर्ज कर ली है और आगे की जांच जारी है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.